हेलो डियर स्टूडेंट्स, <clears throat> आज हम WEATHERING और EROSION में क्या डिफरेंस होता है पढ़ेंगे। WEATHERING और EROSION बहुत छोटा सा टर्म है, इसमें हम लोगों को आए दिन कंफ्यूजन हो जाता है। और आइए डेफिनेशन के थ्रू देखते हैं कि इसमें क्या डिफरेंस होता है। WEATHERING, breakdown of rocks by the sun, rain, wind, etc called weathering. WEATHERING में क्या होता है कि rocks जो है सिर्फ उसमें दरार आता है, टूटता है, बहुत छोटे-छोटे पार्ट्स में नहीं टूटता है। अब EROSION देखें, wearing away of upper layer of soil और rocks by the action of water और wind is called erosion. EROSION में क्या होता है कि यहाँ rocks ब्रेक नहीं होता है, जब उन rocks या सॉइल का अपर लेयर जो है वो बह करके निकल जाता है। तो EROSION से बहुत सारा हानि है, इससे फर्टिलिटी वगैरह सॉइल का घटता है। आई होप आप इन दोनों में बहुत छोटा सा डिफरेंस है, उस डिफरेंस को समझ गए होंगे। Thanks for watching. If you liked my video, please try to subscribe it and add a like. Thank you. Thank you very much.